जय हिंद दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel S G study पे। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे S S C G D exam दो हज़ार इक्कीस के बारे में दोस्तों। और बिल्कुल दोस्तों आप लोग सावधान हो जाइए और बाद में बिल्कुल भी मत कहिएगा दोस्तों कि आपने बताया नहीं, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को हम बताएंगे दोस्तों कि एग्जाम सेंटर पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं जिससे कि आप लोगों को एग्जाम देने दिया जाएगा, ठीक है। अगर उनमें से एक भी डॉक्यूमेंट अगर आपके पास नहीं होता है दोस्तों तो आपको एग्जाम सेंटर से घर वापस आना पड़ेगा दोस्तों, यानी कि सालों भर का जो आप लोग का मेहनत है दोस्तों उस पर पानी फिर जाएगा, ठीक है। तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में पूरा डिटेल में आप लोग को हम बता देंगे कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट इस बार लगने वाले हैं, क्योंकि आप लोग को पता है दोस्तों आप लोग का एग्जाम चौदह नवंबर से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। और ये एग्जाम लंबा समय तक चलेगा, यानी कि दिसंबर में भी चलने वाला है, ठीक है। तो दिसंबर तक चलेगा ये एग्जाम। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ दोस्तों कि आप लोग एक भी डॉक्यूमेंट अगर कमी है अभी तो अभी से ही तैयार कर लो, जिससे कि आगे जाके कोई परेशानी नहीं अगर आगे डेट में है आप लोग का तो, ठीक है। तो इसलिए मैं ये वीडियो आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो प्लीज़ वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर S S C G D का हर शिफ्ट का एग्जाम पेपर का रिव्यू भी मैं आप लोग के साथ लाने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए अभी हम चलते हैं और आप लोग को बताते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट आप लोगों को लगने वाले हैं एग्जाम सेंटर पर एग्जाम देने के लिए। दोस्तों हम आ चुके हैं अपने टेलीग्राम चैनल पे, क्योंकि हर अपडेट, हर नोटिफिकेशन, हर स्टडी मटेरियल आप लोग को हमारे टेलीग्राम चैनल पे सबसे पहले देखने को मिल जाता है। अभी तक नहीं जुड़े तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हूं, जाके वहां से ज्वाइन हो जाइएगा या सर्च कर लीजिएगा SG STUDY और जाके ज्वाइन जरूर हो जाएगा मेरे भाई। चलिए यहाँ पर मैंने शेयर कर दिया था हिंदी में दोस्तों, क्योंकि अभी जो आप लोग जब अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करने जा रहे हो तो वहाँ पर आप लोग को एग्जाम सिटी देख रहा है देखने को मिल रहा है, किस शिफ्ट में वो देखने को मिल रहा है दोस्तों, और साथ ही साथ आप लोग को एग्जाम डेट देखने को मिल रहा है दोस्तों, ठीक है। और उससे पहले आप लोग को ये मतलब इंस्ट्रक्शन देखने को मिल रहा था कि कौन कौन से चीज़ आप लोग वहाँ पर लेके जाने हैं इस बार, तो वो चीज़ आप लोग को समझ में नहीं आ रहा था, तो यहाँ पर पूरे अच्छे तरीके से आप लोग को मैं समझा दूंगा। सबसे पहले दोस्तों एग्जाम सेंटर पे पहुंचने से पहले आप लोग को सबसे पहले आप लोग का जो एडमिट कार्ड है, पहले तो अपना एडमिट कार्ड लेके जाना है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। एडमिट कार्ड आप लोग दोस्तों प्रिंट आउट करवा लीजिएगा। मैं कहूँगा कि दो मतलब कि आप लोग एडमिट कार्ड अपना निकलवा लेना, मैं यही बोलूँगा, ठीक है। दो निकलवा लोगे जिससे कि मतलब कि आगे जाके परेशानी नहीं होती। अगर जाते हो जिनका दूर है भाई, बाई चांस अगर खो जाता है एक एडमिट कार्ड तो एक एडमिट कार्ड उनके पास रहेगा, ठीक है। बाकी बात एक ही एडमिट कार्ड की जरूरत पड़ने वाली है, याद रखिएगा। तो सबसे पहले आप लोग का जो एडमिट कार्ड होगा SSC GD के लिए वो सबसे पहले आपके पास होना चाहिए, वो नहीं रहेगा भाई आप लोगों को मतलब कि जो एग्जाम हॉल है उसमें एंट्री नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग अपना क्या कर लीजिएगा, मतलब कि आप लोग का जो मतलब कि एडमिट कार्ड है S S C G D के लिए उसको निकलवाना है, पहला। दूसरा बात दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देखिएगा, कृपया निर्देशों को ध्यान से पढ़े। उम्मीदवार को परीक्षा के दिन परीक्षा स्थल पर कम से कम एक वैध दस्तावेज जिसमें तारीख के अनुसार और मूल्य फोटो पहचान प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा, जिसमें आप लोग को एक देना पड़ेगा, जिसमें कि आप लोग आधार कार्ड अपना ले जा सकते हैं, ठीक है, या print out of e Aadhaar card. फिर यहाँ पर देख लो कि मतदाता का पहचान पत्र या ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट या पैन कार्ड, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे और भी यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल रहा है, देख लो यहाँ पर केंद्र सरकार या राज्य सरकार या सार्वजनिक क्षेत्र में उपक्रमों द्वारा कर्मचारियों को को जारी किया गया सेवा I D card या परीक्षा की तिथि में मान्य विश्वविद्यालय या कॉलेज या स्कूल द्वारा जारी जो I D card होता है उससे, भूतपूर्व सैनिक डिस्चार्ज बुक। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे आपको ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर देख लो कि रक्षा मंत्रालय द्वारा या केंद्र सरकार द्वारा या राज्य सरकार द्वारा जारी की गई कोई अन्य प्रमाण पत्र। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ आप लोगों को देखने को मिल रहा है कि जो कि आपको इसमें से बस एक I D लेके जाना है। अब बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पर print out of e admit card, तो उसका सोच रहे हो कि एडमिट कार्ड का मतलब कि फोटो कॉपी लेके जाना है, तो भाई आपको एंट्री नहीं मिलेगा। जो भी चीज़ इसमें से ले जाओगे भाई ओरिजिनल आप लोग को ले जाना है, ठीक है। सबसे पहला बात, आप आधार लेके जाओ या पहचान पत्र लेके जाओ अपना मतदाता वाला या ड्राइविंग लाइसेंस, सब कुछ ओरिजिनल ही आप लोग को लेके जाना है। क्योंकि दोस्तों आप लोग वो लेके जाओगे आधार कार्ड में तो उसमें क्या मिलाएंगे आप लोग, सबसे पहले फेस मिलाएंगे, दूसरा आप लोगों का डेट ऑफ बर्थ होता है वो मिलाएंगे, नाम मिलाएंगे। तो इसमें है कि मतलब कि ऐसा दस्तावेज लेके जाना है। कुछ कोई कोई ऐसा भी होता है जिसमें आप लोग ले जाओगे जिसमें सिर्फ फोटो रहता है और डेट ऑफ बर्थ रहता ही नहीं है, तो उस उस मतलब कि सिचुएशन में आप लोगों को वहां पे एंट्री नहीं मिलेगी, ठीक है। तो आधार कार्ड में तो सब कुछ रहता है, तो मैं यही बोलूंगा कि सारे कैंडिडेट आधार कार्ड ले जाएंगे और फॉर्म फिलअप करते समय भी आप लोग आधार कार्ड ही दिए हो मेरे भाई, तो आधार कार्ड नेसेसरी है, ठीक है। तो आप आधार कार्ड ले जाओ, बाकी बात आधार कार्ड नहीं तो इनमें से कोई ऑप्शन आप लोग देख सकते हो वो है, तो बस एक डॉक्यूमेंट इसमें से आप लोग को लेके जाना है, ठीक है। तो ये फोटो आइडेंटिटी में आप लोग को एक लेके जाना है, तो आधार कार्ड पहला तो हो गया आप लोग का एडमिट कार्ड, दूसरा आधार कार्ड हो गया डॉक्यूमेंट में। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं तीन नंबर में, तो तीन नंबर में आप लोग को फोटो लेके जाना है दोस्तों। क्या फोटो, कम से कम दो फोटो का कॉपी आप लोग लेके जाना। अब देखो दोस्तों मैं फोटो की कॉपी क्यों बोल रहा है, क्योंकि वहां पे फोटो लगेंगे मेरे भाई, ठीक है। मैं बोल रहा हूँ दो फोटो तो वहां पे दो लगेंगे, ऐसे मैं बोल रहा हूँ कि चार रख लेना अपना, मतलब कि बाई चांस अगर एक्स्ट्रा मांग दे या मतलब कि खो जाए तो आपको काम आ सकते हैं, ठीक है। तो दो मत रखना, चार रख लेना, ठीक है, मैं यही बोलूँगा। बाकी बात काम दो ही को लगेंगे, ठीक है। और फोटो कैसे चाहिए, बहुत सारे कैंडिडेट का ये भी डाउट रहता है भाई। तो फोटो आप लोग फॉर्म फिलअप करते समय जो फोटो दिए हो भाई, अगर वो फोटो है तो ठीक है, अगर वो फोटो नहीं है फिर भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप दूसरा फोटो भी ले जा सकते हो जिसमें आप लोग का फेस मिल रहा हो, ठीक है, और कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगा, ठीक है। तो फोटो लगने वाला है तीन नंबर में। उसका दोस्तों नीचे चलते हैं, उसके बाद आगे हम बात करते हैं थोड़ा सा इसमें और भी जो इंस्ट्रक्शन दिया उसको भी आप लोगों को मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे दोस्तों, यदि फोटो पहचान पत्र में पूर्ण जन्मतिथि नहीं है, जो उम्मीदवार को एक अतिरिक्त मूल दस्तावेज लेके जाना चाहिए, जैसा कि नीचे उल्लेख किया गया है, जिनमें जन्म तिथि प्रवेश प्रमाण पत्र पर छपी हुई है। जैसे कि कोई एक प्रमाण पत्र ले जाते हो, फोटो पहचान पत्र, और उसमें जन्म तिथि ही नहीं है पूरी रूप से, तो उस उस रूप में आप लोग क्या कर सकते हो, इसके अलावा कोई दूसरा भी डॉक्यूमेंट ले जा सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आप लोग को बता रहा है केवल C B S E, I C I या राज्य बोर्डों द्वारा टेंथ के प्रवेश पत्र जो होता है, एडमिट कार्ड आप लोग का, और पासिंग सर्टिफिकेट प्रमाण पत्र जो होता है, और अंक प्रमाण पत्र मतलब मार्कशीट के तस्वीर के साथ होना चाहिए, ठीक है। या जन्म प्रमाण पत्र दोस्तों, या श्रेणी प्रमाण पत्र, या केवल केंद्र सरकार, राज्य सरकार, पी एस यू द्वारा जारी किया गया, ये भी आप लोगों का चल सकता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर प्रवेश प्रमाण पत्र यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहा है, और फोटो I D और प्रमाण पत्र जन्मतिथि के समर्थन में लाए गए प्रमाण पत्र में उल्लेखित जन्मतिथि में मेल न खाने की स्थिति में उम्मीदवारों को परीक्षा में अनुमति नहीं दी जाएगी। अब देखो दोस्तों क्या होता है कि आप लोग जब जाते हो तो क्या करते हो, बाई चांस फॉर्म फिलअप करते समय आप लोग का डेट ऑफ बर्थ गलत हो जाता है, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ गलत हो जाता है, और जो आप लोग का आईडी लेके जाओगे अगर उसमें डेट ऑफ बर्थ मतलब कि मतलब कि नहीं मिल पाता है दोस्तों, तो आप लोग को क्या किया जाता है, मतलब कि आप लोगों को एग्जाम सेंटर में नहीं बैठने दिया जाएगा। तो वही बता रहा है कि प्रवेश प्रमाण पत्र जो आप लोग का एडमिट कार्ड है और फोटो आईडी, जो आप लोग फोटो आईडी लेके जाओगे उसमें जन्मतिथि समर्थन में लाए गए प्रमाण पत्र में उल्लेखित जन्मतिथि में मेल न खाने की स्थिति में उम्मीदवार को परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी, ठीक है। तो इस कंडीशन में होता क्या है कि भाई आप लोग को मतलब कि बैठने नहीं दिया जाएगा, बोला जाता है, लेकिन बाई चांस अगर अच्छा वहां पे रहता है एग्जाम सेंटर तो बाई चांस कुछ ना कुछ करके आप लोगों को बैठवा दिया जाता है, ठीक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अपना प्रॉब्लम बताओगे तो ठीक है। बाकी बात ये सीन होता है। उसके बाद दोस्तों आगे हम बात करते हैं यहाँ पर जो मेन है, इस बार आप लोगों को पता है कि कोरोना काल अभी चल रहा है दोस्तों, तो उम्मीदवारों को परीक्षा के दिन परीक्षा स्थल पर भरा हुआ हस्ताक्षरित कोविड नाइन्टीन स्व घोषणा पत्र प्रस्तुत करना होगा। जैसे कोविड नाइन्टीन का सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म होता है दोस्तों, आप लोग के जब एडमिट कार्ड आएंगे ना तो उसी में आप लोग को डाउनलोड करने का भी ऑप्शन मिल जाएगा सेल्फ डिक्लेरेशन वाला फॉर्म, या आप लोग मतलब देख सकते हो, उसमें कुछ नहीं होता है दोस्तों। सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म में वही अपना नाम सब कुछ तो लिखा होता है, अगर नहीं लिखा होता तो लिख लेना होता है उसमें से देख के। और उसमें पूछा जाता है वही कि आप लोग को बुखार है या कफ है, ये सब है कि नहीं, चौदह दिन में किसी कोरोना काल कोरोना से पीड़ित लोगों से मिला या नहीं मिला, किसी इंटरनेशनल ट्रैवल को किया या नहीं किया, यही सब डिटेल पूछ के आप लोग को हस्ताक्षरित कर देना होता है। अगर बुखार है तो यस, नहीं है तो नो पे क्लिक करके ऐसे करके मतलब कि भर देना होता है, उनको सबमिट करना होगा, तब जाके आप लोग को एग्जाम में बैठने की अनुमति दिया जाएगा, नहीं तो फिर ये सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी नहीं होगा तो फिर एंट्री आप लोग को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को कैसे फिलअप करना है, एडमिट कार्ड डाउनलोड होते ही मैं आपको बता दूंगा कि सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को कैसे फिलअप करना है। बनने के बाद मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा इसी वीडियो के, तो जाके आप लोग देखना चाहते हो तो देख सकते हो। बाकी बात इतना ही चीज़ लगेगा मेरे भाई, उससे ज़्यादा कुछ भी चीज़ नहीं लगने वाला है, तो आप लोग निफिक्र होके आप लोग जाओ, ठीक है। और जिनका भी डेट ऑफ बर्थ गलत हो जाता है ऐसे बाई चांस, तो आप लोग अपना टेंथ का मार्कशीट ले जा सकते हो, जाके वहाँ पे मार्कशीट दिखाओगे तो बस छूट वूट दे सकता है मेरे को जहाँ तक लग रहा है, ठीक है। तो आप लोग दिखा सकते हो, बाकी बात कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो सबसे एक बार फिर से मैं आप लोग बताता हूँ, आप लोग का लगेगा दोस्तों जो S S C G D का एडमिट कार्ड वो, दूसरा मैं आप लोग को लगेगा एक फोटो आइडेंटिटी कार्ड जिसमें आधार कार्ड, फिर एक लगेगा दोस्तों फोटो जिसमें दो फोटो आप लोग को लेके जाना है, उसका दोस्तों फोटो इसमें लेके जाने के बाद उसके बाद आप लोगों को जो लगेगा दोस्तों, आप लोगों को क्या लगेगा, सेल्फ वेरिफिकेशन फॉर्म, ठीक है। इतना चीज़ हो जाएगा दोस्तों तो आप लोगों को आसानी से एंट्री मिल जाएगा एग्जाम सेंटर पे और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी बात आप लोग इंस्ट्रक्शन को पढ़ लेना टेलीग्राम चैनल पे आके, मैं यहाँ पे डाल दिया हूँ। जब जब आप लोग मतलब एडमिट कार्ड डाउनलोड कर रहे कर रहे होंगे तो इंग्लिश में ये सब सब कुछ आ रहा होगा, लेकिन मैंने यहाँ पर हिंदी में सब कुछ करके आप लोग को डाल दिया हूँ। तो आप लोग यहाँ पर आके एक बार अच्छे से पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लो, ठीक है। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और चैनल पे नया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक जरूर कर लेना ऐसे वीडियो देखने के लिए दोस्तों। दोस्तों मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।